हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने YouTube channel MMB teaching point में आप सभी का स्वागत है। इस चैनल पर UPSSSC PET 2022 और mukhya sevika की तैयारी मुख्य रूप से करवाई जाती है, जिसमें हम mukhya sevika की तैयारी करवा रहे हैं, सिलेबस कंप्लीट करवा रहे हैं। अगर से आप mukhya sevika की तैयारी कर रहे हैं तो एक बार सिलेबस ज़रूर देखिएगा, क्योंकि सिलेबस अगर से देखेंगे तो आपको एक आइडिया लग जाएगा कि क्या क्या हमको पढ़ना है, कैसे पढ़ना है। इसके साथ साथ हम एएनएम का पेपर डिस्कशन किए हैं, वो भी UPSSSC ने करवाया है आठ आठ मई 2022 को। तो उसका सिलेबस, एएनएम का syllabus UPSSSC mukhya sevika के सिलेबस से मिलता जुलता है। सो आप लोग एक बार ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि आयोग ही क्वेश्चन पेपर बनाएगा, mukhya sevika का पेपर भी आयोग बनाएगा, तो एक आइडिया लग जाएगा कैसे क्वेश्चन आएंगे, किस टाइप के क्वेश्चन आएंगे। ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है, आज का टॉपिक है विषाणु एवं रोगाणु। विषाणु जिसको बोलते हैं, इंग्लिश में जिसको बोलते हैं वायरस, और प्रोटोजोआ से होने वाले रोग। क्लियर, जिसमें प्रमुख है चे, जैसे चेचक हुआ, चिकनगुनिया हुआ, डेंगू, मलेरिया, ये सब हुए। तो आज हम वायरस से होने वाले और प्रोटोजोआ से होने वाले रोग के बारे में डिस्कशन करेंगे। हम बैक्टीरिया से होने वाले, it means जीवाणु से होने वाले रोगों के बारे में डिस्कशन कर दिया है, उसका शॉर्ट ट्रिक बता दिए हैं किस तरह से कैसे आप लर्न करेंगे और उससे कौन से अंग प्रभावित होते हैं, एक बार जाकर प्लेलिस्ट में ज़रूर देख लीजिएगा। ठीक है, इससे पहले मैं आपको एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन दे, देना चाहूँगी। जो मेरी वीडियोज हैं अकॉर्डिंग टू टॉपिक वाइज हैं और मैं सारा सिलेबस कंप्लीट करवाऊंगी। सो अगर से आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। और मेरा जो यूट्यूब पे जो वीडियोज़ हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट हैं, जबकि आपको पेड पीडीएफ और नोट्स के लिए 199 का पेमेंट करना पड़ेगा। ठीक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक दे दी गई है। जैसे ही आप पेमेंट करेंगे आपको एक टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, वहाँ पे सारे नोट्स और पीडीएफ प्रोवाइड करवाए जाते हैं। क्लियर, तो चलिए आज का देखते हैं हम टॉपिक। आज का टॉपिक है चेचक, मतलब विषाणु एवं प्रोटोजोआ से होने वाले रोग। विषाणु एवं प्रोटोजोआ, विषाणु it means virus, virus और प्रोटोजोआ से होने वाले रोग हैं। इसमें क्या दिया है आगे, पहले देखते हैं विषाणु है क्या। विषाणु विषाणु क्या है, महत्वपूर्ण जानकारी है। विषाणु, इसके साथ ही विषाणु से फैलने वाले रोग, होने वाले वायरस, हिंदी के बारे में विस्तारपूर्वक जानते हैं। आइए सर्वप्रथम विषाणु क्या है जानने का प्रयत्न करते हैं। इसमें दिया है विषाणु जो है कोशिका विहीन होता है। फर्स्ट तो ये है ऑप्शन, क्वेश्चन आपसे पूछ लेगा निम्नलिखित में से कौन सा कोशिका विहीन होता है, तो विषाणु जो है वो कोशिका विहीन होते हैं। अत्यंत अत्यंत सूक्ष्म जीव होते हैं। ये इतने सूक्ष्म होते हैं कि इन्हें देखने के लिए माइक्रोस्कोप की सहायता पड़ती है। विषाणु को सजीव एवं निर्जीव के बीच की कड़ी कहा जाता है। विषाणु क्या होते हैं, यानी कि वायरस क्या होते हैं, ये एक कोशीय जीव होते हैं, ये अत्यंत सूक्ष्म होते हैं। इन्हें देखने के लिए जो है माइ, माइक्रोस्कोप की ज़रूरत होती है, उनकी सहायता लेनी पड़ती है। इनको क्या बोला गया है, सजीव और निर्जीवों के बीच की जो कड़ी बोला गया है। क्यों बोला गया है? क्योंकि आप देखेंगे जैसे जहाँ पे बहुत सारे कचरे रहते हैं, कचरे रहते हैं, जब वहाँ पे कचरे फेंक देते हैं आप तो उसमें बहुत सारे छोटे छोटे कीड़े पड़ जाते हैं, ठीक है, पड़ते हैं कि नहीं पड़ते हैं? तो उन्हीं कीड़ों, मतलब कीड़े तो जिंदा हैं और उनके वो मृत जो कचड़े हैं और वो जो कीड़े हैं उनके बीच की जो कड़ी बोली जाती है उसी को वायरस बोलते हैं। वहीं से विभिन्न प्रकार के वायरस जो है फैलते हैं, जो हमारे बॉडी में जा कर के क्या फैलाते हैं, वहीं से मक्खियाँ उड़ के जाती हैं जो हमारे बॉडी में विभिन्न प्रकार के रोग फैलाते हैं। क्लियर हुआ आप लोगों को? ठीक, नेक्स्ट क्या दिया है, क्या विषाणु प्रजनन करते हैं? क्या वायरस जो है वो प्रजनन करते हैं? क्वेश्चन क्या है आगे दिया है, विषाणु ऐसे तो प्रजनन नहीं करते हैं, परंतु ये किसी भी जीवित कोशिका में प्रवेश करने के बाद प्रजनन करने लगते हैं। नॉर्मली जब रहते हैं वो तो प्रजनन नहीं करते हैं, किंतु जब वो किसी जीवित कोशिका में प्रवेश करते हैं तो वे प्रजनन करने लगते हैं। विषाणु को क्रिस्टलों की भांति बोतलों में बंद करके, विषाणु को क्रिस्टलों की भांति बोतलों में बंद करके लंबे समय तक सुरक्षित रखा जा सकता है। वायरस का यह गुण इनके निर्जीव लक्षण को व्यक्त करता है। एक बार देखिएगा, जैसे आ, क्या दिया है इसमें, जब ये जीवित कोशिका में प्रवेश करते हैं तो क्या करने लगते हैं, उनका आ, प्रजनन करने लगते हैं। जैसे कोरोना था, कोरोना वायरस से फैलने वाला एक डिजीज़ था। कोरोना जो है वैसे जो था वो प्रजनन नहीं करता था, लेकिन व्यक्ति के शरीर में जैसे ही पहुंचता था वो उसका एक चेन चलने लगता था, उसके प्रजनन का एक चेन चलने लगता था, जिससे उस व्यक्ति के शरीर में बिल्कुल बढ़ते जाता था और उसके जो फेफड़े होते थे उसको क्या करता था, एकदम छेद कर डालता था उसमें। कोरोना तो यही करता था ना, और इससे दूसरे व्यक्ति में फैलता था, दूसरे व्यक्ति से तीसरे व्यक्ति में फैलता था, इसी तरह से उनके अंदर भी हो जाता था। तो ये जीवित कोशिका में प्रवेश के बाद प्रजनन करना स्टार्ट करता है। क्लियर। अब क्या है, इनसे कोरोना से, इससे विषाणु से होने वाले रोग कौन कौन से हैं ये देख लीजिएगा। एक बार मैं बैक्टीरिया का रिवाइज रिवीजन करवा देती हूँ। बैक्टीरिया का क्या हमने बताया था, बैक्टीरिया को हिंदी में जीवाणु बोलते हैं, ठीक। बैक्टीरिया का हमने एक ट्रिक बताया था, जीएसटी पंडित का न्यू टीका है। जीएसटी अगर से आप सुन रहे हैं तो इसको लिख लीजिए, जीएसटी पंडित का न्यू टीका है। जी जी से गुनेरिया हो गया, एस से सिफिलिस हो गया, टी से टिटनेस हो गया। क्लियर। जीएसटी, इसका जीएसटी का फुल फॉर्म बता दिए। पंडित का क्या हो गया, पा से प्लेग हो गया, डी से डिप्थीरिया हो गया, ता जो आता है ता से यानी कि टी लिखाएगा, पंडित से टिटनेस हो गया। क्लियर। और उसके मीन्स क्या बताए हैं, टिटनेस हो गया तो यहाँ टी भी लिख लीजिएगा, टिटनेस हो गया उधर तो। पंडित का से हो, हो गया कॉलरा हो गया यानी कि काली खांसी, सॉरी काली खांसी हो जाएगा। पंडित का न्यू, न्यू से निमोनिया हो गया, न्यू टीका, फिर यहाँ टी आए इसके मीन्स हो जाएगा टाइफाइड, का से हो जाएगा काली खांसी, न्यू टीका है से हैजा हो जाएगा। क्लियर। ये लर्न हो गया जीएसटी पंडित का न्यू टीका है, ये बैक्टीरिया का ट्रिक हो गया, ठीक। अब यहाँ विषाणु से है, विषाणु से हम बताएं जो पहले बताए हैं, चेचक होता है जिसको बड़ी माता बोलते हैं, छोटी माता बड़ी माता दोनों इसी से होंगे। फिर खसरा है, छोटी माता, influenza, polio, hepatitis, AIDS, AIDS, dengue ज्वर। डेंगू देखिए ये मल विषाणु से होता है, विषाणु यानी कि वायरस से होता है, ध्यान दीजिएगा, विषाणु से होता है, ठीक है। डेंगू विषाणु से होने वाला रोग है। अब इन रोगों से फिर वही दे दिया है, ठीक है। हाँ, डेंगू के बाद एक चिकनगुनिया भी है। चिकनगुनिया भी किससे होता है? विषाणु से होने वाला रोग है। आगे दिया है, अब चेचक के बारे में दे दिया है। चेचक यह यह हमारे यह इस एक समय में यह रोग हमारे देश की अत्यंत गंभीर समस्या हुआ करती थी, अत्यंत घातक समस्या हुआ करती थी। उस समय देश में असंख्य बालक इस रोग से मर जाया करते थे। आज इसके टीका टीके का उपयोग करके इस रोग से बचा जा सकता है। रोकथाम इसका कर लिया गया है। अब देश में मुख्य रूप से गाँव में चेचक का प्रभाव प्रकोप दिखाई देता है। यह किस वायरस से होता है? वैरिओला वायरस से होता है। वैरिवोला, इसको लिख लीजिए, वैरिवोला वायरस से होता है। चेचक क्या होता है? आप लोग गांव में देखते हैं, जिसको नहीं बोलते हैं कि छोटी माता है, माता जी माता जी निकली हैं, गांव में ऐसा बोलते हैं। छोटे छोटे दाने निकल जाते हैं, चकते चकते जो है बॉडी, पूरे बॉडी में दाने निकल जाते हैं। पहले कान के कान के पीछे निकलते हैं, धीरे धीरे पूरी बॉडी में निकल जाते हैं। इसी को चेचक कहते हैं। जब वो छोटी रहता है, जो चे जो दाने पड़े रहते हैं, जब छोटा रहता है तो उसको छोटी माता बोलते हैं, जब बड़ा हो जाता है तो उसको बड़ी माता बोलते हैं। क्लियर हुआ ये बातें? ओके, देन हाँ, तो ये अब गांव में होता है। चेचक के लिए टीके आ गए हैं, टीके लगाने से जो है वो ख़त्म हो जाता है। टीके जिसको बोलते हैं वैक्सीन भी बोलते हैं। जैसे कोरोना हुआ, कोरोना एक वायरस से फैलने वाली डिजीज़ है, कोरोना के लिए टीके आ गए हैं, it means उसके वैक्सीन आ गई है। वैक्सीन लगाने से कोरोना ख़त्म हो गया। उसी तरह से चेचक चेचक का जो है टीका लगवाने से, वैक्सीन लगवाने से जो है वो ख़त्म हो गया। क्लियर? आगे क्या दिया है, रोग के लक्षण क्या है? तेज बुखार, शरीर का लाल लाल दाने निकल आना, सिर व पीठ में तीव्र दर्द होना, कम कप कपकपी होना, मुँह लाल हो जाना। आगे क्या है, दाना निकलने के पाँचवें छठवें दिन उसमें एक प्रकार का द्रव भर जाना। ये सब उसके एग्जाम्पल है। आप गांव में देखते होंगे अक्सर, गांव में या किसी अगल बगल हुआ होगा तो ये अक्सर देखते होंगे नॉर्मली चीज़ें। फिर क्या है, खसरा है। खसरा में क्या होता है, यह एक विषाणु जनित रोग है खसरा। इसमें क्या होता है, रोगी या वस्त्रों के संपर्क में आने के कारण यह उन लोगों में फैल जाता है। अगर रोगी के संपर्क में कोई आता है तो उनसे भी हो जाता है, क्योंकि ये वायरस से फैलने वाला रोग है। जिस तरह से कोरोना के पास, कोरोना जिसको हो जाता था उसके पास लोग जाने नहीं देते थे क्योंकि उनको भी हो जाएगा। उसी तरह से खसरा भी एक वायरस जनित रोग है, तो अगर उनके संपर्क में आएंगे तो उनको भी हो जाता है। यह रोग प्रारंभ में प्रारंभ हाँ, यदि इस रोग के प्रारंभिक चरण में ध्यान नहीं दिया जाता है तो इसका परिणाम भयंकर हो सकते हैं। इस पर रोग के पीड़ित व्यक्ति की मृत्यु हो सकती है। यह महामारी का रूप धारण कर सकता है। ठीक है, इस किससे होता है? मोरबिल, मोरबिली वायरस से होता है ये। कोरोना किससे होता है? मोरबिली वायरस से। इसका संग समाप्ति काल जो होता है आठ से चौदह दिन तक होता है। संप्राप्ति काल यानी कि आठ से चौदह दिन जो होता है, आठ से चौदह दिन तक कंटिन्यू मतलब ज़्यादा रह सकता है। इसके लक्षण क्या हैं? निम्नलिखित लक्षण है। पहले हैं प्रारंभिक सामान्यतः जुकाम एवं सिर दर्द होता है। फिर क्या होता है? धीरे धीरे रोगी अस्वस्थ का अनुभव करता है। इसके बाद ज्वर, इसके बाद उसे ज्वर चढ़ने लगता है। आँख और नाक से पानी निकलने लगती है। गले और नाक में सूजन आ जाती है। तो ये रहा, क्या रहा? ये खसरे का, खसरे का वो हमने बताया है। मॉर्बिली जो है इसका वायरस का नाम है और खसरे का ये वो है, ठीक है। नेक्स्ट है छोटी माता, वही चेचक का ही रूप है। यह प्रायः जो है बालकों में होता है। चेचक के समान यह रोग भी वो है संक्रामक एवं विषाणुजनित है, परंतु असाध्य कहा जा सकता है, कहा जा सकता है। यह यह नाक कंठ में पाए जाने वाले वायरस के कारण होता है। ये विषाणु श्वास और वायु के अन्य व्यक्तियों तक पहुंचते हैं। छोटी माता रोग फैलाने का विषाणु का नाम है जो ऊपर था वैरिसेला वायरस। वैरिसेला वायरस ये लर्न कर लीजिए। चेचक किससे फैलता है? वैरिसेला वायरस से। ये क्वेश्चन पूछ सकता है, वैरिसेला वायरस से। क्लियर। इसका समाप्ति काल क्या होता है? वही दो से बारह से जो है उन्नीस दिन तक का समय इसमें लग जाता है। बारह से उन्नीस दिन तक समय लग जाता है, किंतु संक्रमण काल जो होता है इक्कीस दिन का होता है। आगे इन्फ्लुएंजा दे दिया है। इन्फ्लुएंजा एक विषाणु जनित बीमारी है। ये मिक्सो वायरस से फैलता है। किससे? मिक्सो वायरस से फैलता है, के कारण फैलता है। इस रोग में गलशोथ, छींक, बेचैनी जैसे लक्षण प्रकट होते हैं। यह रोग कभी-कभी महामारी का रूप धारण कर लेता है। यह रोग कभी-कभी महामारी का रूप धारण कर लेता है। इन्फ्लुएंजा के लक्षण क्या है? इन्फ्लुएंजा जो होता है यह आँख एवं नाक से पानी बहता है एवं संपूर्ण शरीर में बेचैनी रहती है। आँख एवं नाक से पानी बहता है, संपूर्ण शरीर में बेचैनी रहती है। प्रारंभ में जुकाम, इसके बाद सिर दर्द, ठंड एवं छींक इत्यादि आने लगता है। तो नॉर्मली सबके जो है लक्षण जो है वो नॉर्मली सब एक जैसे ही है, ठीक है। तो अभी हमने क्या कितना डिस्कशन किया, एक बार हम रिवीजन कर देते हैं। पहला हुआ चेचक, खसरा, छोटी माता, इन्फ्लुएंजा। चेचक, खसरा, छोटी माता, इन्फ्लुएंजा, ये हम डिस्कशन कर दिए। अब है पोलियो। पोलियो जो हाथ वगैरह में पोलियो नहीं होता, फिर वो काम नहीं करता, ब्लड सर्कुलेट नहीं करता है, सो वो अंग व्यक्ति का काम नहीं करता है, जिसको बोलते हैं पोलियो मार दिया है। यहाँ पे देखिए क्या दिया है, संसार के सभी भागों में सभी भागों के लोग पोलियो या बाल पक्षाघात के विषय में जानते होंगे। जर्मनी के हाई हाइन से सन 1840 में चिकित्सीय वर्णन करते हुए इस रोग का पता लगाया गया। तो इस रोग का पता कहाँ लगाया गया था? जर्मनी में। पोलियो के कारण क्या क्या होते हैं? पोलियो के कारण, कारण जो होते हैं, केंद्रीय स्नायु मंडल का संक्रमण है। केंद्रीय स्नायु, ये पीछे जो होती है ना स्पाइलर ग्रंथि, उसी को स्नायु बोलते हैं, उसी में संक्रमण हो जाता है। ये याद कर लीजिए। पोलियो किस में होता है? केंद्रीय स्नायु मंडल में संक्रमण हो जाता है। यह एक प्रकार के विषाणु द्वारा होता है जो मांसपेशियों को नियंत्रित करने वाली स्नायु कोशिकाओं पर आक्रमण कर देते हैं। ध्यान दीजिएगा।
बहुत इंपॉर्टेंट है। मांसपेशियों को नियंत्रित करने वाली स्नायु कोशिकाओं पर ये आक्रमण कर देता है। आपसे एक क्वेश्चन पूछ सकता है, पोलियो कैसे होता है? तो पोलियो कैसे होता है? ये मांसपेशियों को नियंत्रित करने वाली स्नायु कोशिकाओं पर क्या करता है? आक्रमण कर देता है, जिससे पोलियो हो जाता है। क्लियर। आप देखते होंगे बचपन में मिडवाइफ जो होती हैं, बचपन में नहीं, अभी गांव-गांव में मिडवाइफ आती हैं पोलियो का टीका लगाने, बचपन में ही इसका टीका लगवाया जाता है, इससे बच्चों को पोलियो ना हो सके भविष्य में, उसके प्रति रोध रोग प्रतिरोधक क्षमता उत्पन्न कर सके। क्लियर। आगे क्या दिया है? सामान्यतः इस रोग में हाथ और पैरों की मांसपेशियां पर अतिरिक्त प्रभाव पड़ता है। इस रोग के कारण सांस सांस लेने वाली मांसपेशियां भी कमज़ोर हो जाती हैं। आगे क्या दिया है? हेपेटाइटिस। ये आज बहुत बड़ी बड़ी बीमारी हो हो चुकी है हेपेटाइटिस। इसमें क्या होता है? हेपेटाइटिस एक संक्रामक विषाणुजनित बीमारी है। इस रोग से प्रभावित होने वाला अंग यकृत है। हेपेटाइटिस से क्या प्रभावित होता है? यकृत। ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन पूछ सकता है। यकृत प्रभावित होता है। क्या प्रभावित होता है? यकृत। क्लियर। हेपेटाइटिस का संक्रमण, हेपेटाइटिस का संक्रमण कैसे होता है? शरीर में दूध या पानी के द्वारा फैलता है। शरीर में दूध या पानी के द्वारा फैलता है। इसका उद्भव काल एक महीने से तीन महीने तक रहता है। संक्रमण के स्रोत क्या है? स्रोत क्या दिया है इसमें? इस रोग का संक्रमण निम्नलिखित विधियों द्वारा होता है। नंबर एक, खून का चढ़ाना, खून चढ़ाना, दूसरी सुइयों का प्रयोग करना, दवाइयों का उपयोग करना। इससे जो है संक्रमण हो जाता है। तो आप इसमें कुछ लर्न करने की बात नहीं है, बस आप इतना लर्न करेंगे कि हेपेटाइटिस किस से प्रभावित अंग कौन सा है, तो यकृत है। क्लियर। जबकि ऊपर जो हम पढ़े हैं पोलियो से प्रभावित अंग कौन है, तो स्नायु, स्नायु तंत्रिकाएं हैं जो कोशिका, जिससे मांसपेशियां जो है नियंत्रित होती हैं। क्लियर। आगे क्या है? एड्स। एड्स का पूरा नाम क्या है? एक्वायर्ड इम्यून डिफिशियंसी सिंड्रोम। ये लर्न कर लीजिए, acquired immune deficiency syndrome, acquired immune deficiency syndrome, ये लर्न कर लीजिए। ठीक है। एड्स रोग मनुष्य की प्रतिरक्षा प्रणाली को कमज़ोर कर देती है। आगे क्या दिया है? प्रतिरक्षा प्रणाली कमज़ोर होने से मनुष्य के शरीर में विभिन्न प्रकार के रोग आ जाते हैं। शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता नष्ट हो जाती है, जिससे व्यक्ति लंबे समय तक रोग से ग्रसित रहता है। एड्स जो है, ये विषाणु का नाम जो है ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस, इसका एच आई वी नाम है। ठीक है। एड्स विषाणु का नाम एच आई वी नाम क्या है? Human immuno deficiency virus. AIDS रोग की शुरुआत सर्वप्रथम अफ्रीका में पाए जाने वाले बंदरों में हुई थी। बंदरों के संपर्क के कारण मानव में भी पाया गया। अफ्रीका की जनसंख्या एक बहुत बड़ा भाग यूरोपीय देशों में स्थानांतरित हुआ, अतः फलस्वरूप यह रोग जो है यूरोप में हो गया और बहुत भयंकर रूप धारण कर लिया। ठीक है। एड्स जो होता है ये एक संक्रामक रोग है। इसका फुल फॉर्म होता है, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? एक्वायर्ड इम्यूनो।
Immune deficiency syndrome, acquired immune deficiency syndrome. Clear. अब नेक्स्ट है डेंगू। डेंगू क्या होता है? डेंगू नॉर्मली गर्मी में सबको डेंगू हो जाता है, गांव में अक्सर डेंगू हो जाते हैं। तो इसमें क्या है, डेंगू एक उष्णकटिबंधीय संक्रामक रोग है, उष्णकटिबंधीय संक्रामक रोग है। इसे हड्डी तोड़ बुखार भी कहा जाता है। यह रोग एडीज एडीज एजिप्टी मच्छर के काटने से होता है। ये ध्यान दीजिएगा, इसको लिख लीजिए, एडीज एजिप्टी मच्छर के काटने से फैलता है। अनेक मामलों में यह रोग जानलेवा रूप भी धारण कर लेता है। डेंगू के लक्षण क्या है? अचानक तीव्र ज्वर आ जाता है, ज्वर के साथ सिर दर्द भी होने लगता है, मांसपेशियां एवं जोड़ों में भयंकर दर्द होता है, जिसके चलते हड्डी हड्डी तोड़ बुखार कहा जाता है। आगे है चिकनगुनिया। चिकनगुनिया लंबे समय तक चलने वाला एक जोड़ों का रोग है। इस रोग में जोड़ों पर भारी दर्द होता है। इस रोग के उग्र चरण दो से पाँच दिनों के चलता है, किंतु जोड़ों का दर्द महीनों तक चलता रहता है। चिकनगुनिया में ये होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, जोड़ों में दर्द, चिकनगुनिया में जोड़ों का दर्द होता है। इसके विषाणु, चिकनगुनिया का एक विषाणु है अरबो विषाणु, जिसे अल्फा विषाणु परिवार माना जाता है। इस वायरस का जो प्रवेश होता है वो भी एडीज मच्छर के काटने से ही होता है। एडीज मच्छर जो कि ऊपर क्या पढ़े हैं, डेंगू किससे होता है? डेंगू भी एडीज इजिप्ट मच्छर के काटने से होता है, एडीज इजिप्ट मच्छर के काटने से होता है। क्लियर। इसके सिवाय जो होता है, डेंगू के सिवाय मलेरिया भी मच्छर के काटने से ही होता है, चिकनगुनिया भी। डेंगू, चिकनगुनिया, मलेरिया ये मच्छर के काटने से ही होते हैं। अभी हम इसको बताएंगे कि डेंगू किसके काटने से होता है, मलेरिया किसके काटने से होता है और चिकनगुनिया किसके काटने से होता है, ठीक है। आगे क्या दिया है, इसका अब ट्रिक दे दिया है, उसके बाद ये ट्रिक दे दिया है। हम्म उसी वाली बीमारी उत्पन्न होती है जिस प्रकार से इससे। इसका ट्रिक है, ए चाचा इन्हें काटो डांटो खरे गाल पे छापो ए छापो, ए चाचा इन्हें डांटो खरे गाल पे छापो, ए चाचा इन्हें डांटो खरे गाल पे छापो। ये विषाणु से होने वाले रोगों का ट्रिक है। ए से हो गया हमारा एड्स, चाचा से हो गया चेचक, इन्फ्लुएंजा से इन्हें से हो गया, ई से हो गया इन्फ्लुएंजा, हे से हो गया हार्पीज, हार्पीज रोग हो गया, डा से डेंगू हो गया, डांट डांटो दिया है ना, टा से ट्रोकोमा हो गया, इससे आंख प्रभावित होता है। ट्रोकोमा से क्या प्रभावित होता है, आंख प्रभावित होता है। ये क्वेश्चन पूछता है, ट्रोकोमा से बॉडी का कौन सा पार्ट प्रभावित होता है, तो आंख प्रभावित होता है। खा से खसरा हो गया, रे से रेबीज हो गया, गाल से गलसुआ हो गया, और पे से पोलिया हो गया, छा से छोटी माता हो गया, पो से पोलिया हो गया। क्लियर। ये पीलिया हो गया और पो से पोलिया हो गया। ये बातें आपको समझ में आ गई।
एक बार फिर से इसको देख लीजिए, ए चाचा इन्हें डांटो खरे गाल पे छापो, ए चाचा इन्हें डांटो खरे गाल पे छापो। क्लियर हो गया ये। अब क्या है, प्रोटोजोआ से कौन कौन से रोग होते हैं वो हम एक बार देख लेते हैं। इसको शॉर्ट ट्रिक लाए हैं। प्रोटोजोआ से होने वाले रोग कौन कौन से हैं, ये एक चार्ट में लेते आए हैं। पहला जो है पायरिया, पायरिया जो है दांत, दांत में होता है, दांतों एवं मसूड़ों में होने वाला है। दांतों में सूजन, मसूड़ों में सूजन आ जाती है, रुधिर स्राव होता है, मवाद का निकलना इत्यादि ये चीज़ सब चीज़ें होती है। किसके वजह से होता है? एंट अमीबा जेंजीविलिस के कारण होता है, ठीक। आगे दे दिया है दस्त, दस्त में बड़ी आंत होती है, ये भी प्रोटोजोआ से होता है, इसमें बड़ी आंत में सूजन आ जाती है। नेक्स्ट है एमेबिसिस होता है, इसमें भी बड़ी आंत में होता है, इसमें कोलोन में सूजन आ जाती है। इसके साथ साथ जो है श्लेष्म का आना होता है। फिर दिया है घातक अतिसार या पेचिस, अतिसार या पेचिस, पेचिस जिसको बोलते हैं गांव में इसको पेचिस बोलते हैं। पेचिस कैसे होता है, इसमें आंत, इससे प्रभावित अंग कौन सा है, आंत के अगले भाग। इसमें भी दस्त होता है, सिर दर्द होता है, कभी कभी पोलिया पीलिया रोग हो जाता है। नेक्स्ट दिया है दस्त, दस्त ये छोटी आंत इससे प्रभावित होती है, दस्त में छोटी आंत प्रभावित होती है। कालाजार है, इससे लसिका या प्लीहा प्रभावित होता है, अस्थिमज्जा जहाँ पे ब्लड बनता है अस्थिमज्जा प्रभावित होता है, प्ली प्लीहा जिसको बोलते हैं, यहाँ पे ब्लड बनता है तो कालाजार होता है तो वो प्रभावित हो जाता है, जिसके वजह से व्यक्ति में रक्त नहीं बन पाता है, फलस्वरूप जो है एनीमिया हो जाता है, एनीमिया हो जाता है, यकृत में सूजन आ जाती है। निद्रा, निद्रा जैसे बार बार नींद आ रही है आपको, तो ये भी क्या है, किसकी कमी से, उसके प्रोटोजोआ के, प्रोटोजोआ से ये एक रोग है, ठीक है। इसमें तीव्र ज्वर होता है, बेहोशी आ जाती है, लंबी निद्रा आती है। मलेरिया भी किससे होता है, मलेरिया प्रोटोजोआ से, ये क्वेश्चन पूछता है। लाल रुधिर कणिकाणु एवं प्लीहा में ये क्या करता है, अटैक करता है। इसमें तीव्र ज्वर, सिर में दर्द, कमर में दर्द होता है मलेरिया में। क्लियर। ये रहा हमारा आज का वीडियो जिसमें हम बताए हैं विषाणु से होने वाले रोग और मल प्रोटोजोआ से होने वाले विभिन्न रोग बना दिए, बता दिए हैं। आप एक चार्ट बना लीजिएगा, चार्ट में एक साइड रोगों का नाम लिखिएगा, दूसरे साइड जो है किससे फैलते हैं उसका नाम लिखिएगा, तीसरे साइड क्या लिखिएगा, इससे कौन से अंग प्रभावित होते हैं। क्लियर। यही क्वेश्चन में पूछेगा और ये पूछेगा कौन सा रोगाणु से होने वाले, आ, कौन किस कौन सा विषाणु से होने वाला रोग है, कौन जो है जीवाणु से और कौन प्रोटोजोआ से होने वाला रोग है। ठीक है, तो okay, thank you for watching.